वाह अम्मा, तुम्हारी कहानी सुन के तो मजा आ गया।
<laughs> हाँ।
लेकिन अम्मा, तुम्हारी हर कहानी में राजकुमारी को उसकी तकदीर के मुताबिक एक राजकुमार मिल ही जाता है।
अरे बिटिया, ये सिर्फ कहानियों में ही नहीं, हकीकत में भी होता है। कहीं न कहीं किसी न किसी रूप में हम उससे पहले से ही जुड़े होते हैं और हमें पता भी नहीं चलता। फिर हम उसे ढूंढते रहते हैं, ढूंढते रहते हैं और वो एक दिन अचानक हमारे सामने आके खड़ा हो जाता है। <laughs>
लेकिन अम्मा, अगर मेरी तकदीर में भी किसी के साथ जुड़ना लिखा है, कोई राजकुमार मेरे लिए भी बना है, तो मैं बस एक बार उसकी झलक जरूर देखना चाहूंगी। वो कैसा दिखता है, कहाँ रहता है, बस एक बार देखना चाहूंगी। क्या ऐसा मुमकिन है?
हाँ हाँ, क्यों नहीं, पर तू वहां गई तो
ऐसी कौन सी जगह है अम्मा?
तुझे वहां नहीं जाना चाहिए।
किस जगह की बात कर रही हो तुम? कहाँ नहीं जाना चाहिए मुझे?
कुछ नहीं बेटा, कुछ नहीं,
अरे आखिर बताओ ना, अभी तो तुमने कुछ कहा ना, बताओ ना अम्मा।
कुछ नहीं। ठीक है, तू बहुत जिद करती है तो सुन, यहाँ से करीब 60 किलोमीटर की दूरी पर एक जगह है सज्जनगढ़। कभी वहां ठाकुरों का राज था, लेकिन वो ठाकुर बड़े ही जालिम थे। वो हवेली आज भी वहां है। लोगों का कहना है कि वो हवेली श्रापित और बड़ी मनहूस है। वो श्रापित हवेली में एक शिवभक्त ठाकुराइन भी रहती थी। उस मनहूस हवेली में आज भी वो पवित्र कमरा है जहां ठाकुराइन पूजा करती थी। कहा जाता है कि चंद्र अपनी उच्च राशि वृषभ में हो, रोहिणी नक्षत्र में हो, पूर्णिमा की रात, सोमवार का दिन, और पूर्णिमा की रात अगर कोई लड़की सुबह के 2 से लेकर 4 के बीच एक निश्चित मंत्र पढ़े तो उसे अपने होने वाले पति की झलक दिखाई देती है। और इसी सोमवार को पूर्णिमा है।
अम्मा मैं उस हवेली में ज़रूर जाऊंगी।
नहीं, तुम नहीं जाओगी।
अम्मा मैं उस हवेली में ज़रूर जाऊंगी, मुझे वो मंत्र दीजिए।